Hello students, how are you? I hope you all are safe and healthy at your home. Students, today we will start our new lesson, lesson number 7, समुद्र और टिटहरी। बच्चों, समुद्र मीन्स होता है सागर और दरिया। टिटहरी यह एक चिड़िया का नाम है। बच्चों, यह कहानी एक समुद्र की है जो बहुत घमंडी है और अपने आसपास के जानवरों को बहुत परेशान करता है। यह कहानी एक घमंडी समुद्र और एक टिटहरी चिड़िया की है। Now let's start reading. एक समुद्र था, वह बहुत घमंडी था। वह अपने घमंड में अपनी लहरें दूर दूर तक उछालता और गरजता। उसकी लहरों में बहुत से जानवर फंसकर डूब जाते। वह बहुत खुश होता। वह कहता, मैं इस दुनिया में सबसे शक्तिशाली हूँ, मेरा सामना कोई नहीं कर सकता। मैं जिसे चाहूँ डुबा सकता हूँ, बहा सकता हूँ। बच्चों, आपने इन पंक्तियों में पढ़ा कि एक समुद्र था और जिसे अपनी ताकत का बहुत घमंड हो जाता है। वह अपनी लहरों को दूर दूर तक उछालता है और ज़ोर ज़ोर से गरजता है और उसकी लहरों में बहुत सारे जानवर डूबकर मर जाते हैं और वह यह सब देखकर बहुत खुश होता है। उसे लगता है, मैं इस दुनिया में सबसे शक्तिशाली हूँ, मेरा सामना कोई नहीं कर सकता। मैं जिसे चाहूँ डुबा सकता हूँ और बहा सकता हूँ। इसी समुद्र के किनारे एक टिटहरी चिड़िया अपना घोंसला बनाकर रहती थी। उसने अपने घोंसले में चार अंडे दिए। अब वह अंडे से बच्चे निकलने की प्रतीक्षा कर रही थी। एक दिन टिटहरी दाने की खोज में कहीं गई। उसके पीछे समुद्र अपनी लहरों में उसके अंडे बहा कर ले गया। टिटहरी ने वापस आकर जब अपने अंडे और घोंसले को नहीं देखा तो वह बहुत दुखी हुई और रोने लगी। उसे रोते देखकर एक छोटा कछुआ आया। उसने पूछा, टिटहरी बहन क्यों रोती हो? टिटहरी ने अंडे गायब होने की बात बताई। कछुआ बोला, तुम्हारा घोंसला और अंडे तो समुद्र बहा कर ले गया है, चाहो तो उससे पूछ लो। इसी समुद्र के किनारे एक टिटहरी चिड़िया ने अपना घोंसला बनाया था। उसके घोंसले में चार अंडे थे। वह इन अंडों से अपने बच्चे निकलने की प्रतीक्षा कर रही थी। एक दिन टिटहरी चिड़िया को बहुत भूख लगती है। वह दाने की खोज में बाहर चले जाती है। इतने में समुद्र की लहरें उठती हैं और उसका घोंसला और अंडे बहा कर ले जाती है। यह देखकर टिटहरी चिड़िया बहुत दुखी होती है और रोने लगती है। तो उसे रोता देखकर कछुआ उससे पूछता है, टिटहरी बहन क्यों रोती हो? तो टिटहरी ने अपना घोंसला और अपने अंडे गायब होने की बात करी। तो कछुआ बताता है, तुम्हारे घोंसला और तुम्हारे अंडे समुद्र बहा कर ले गया, तुम चाहो तो समुद्र से पूछ सकती हो। टिटहरी समुद्र के पास गई, पूछा, समुद्र तुमने मेरे अंडे बहाए हैं? तो समुद्र जोर से चिल्लाकर बोलता है, हाँ मैंने तुम्हारे अंडे बहाए हैं, तू मेरा क्या कर लेगी चिड़िया, जा भाग जा। यह कहकर समुद्र की लहरें उछली, टिटहरी बचकर भाग गई। किनारे आकर वह रोते हुए बोली, समुद्र तुमने मेरे अंडे बर्बाद किए, मैं तुम्हें इसका दंड दूंगी, मैं तुम्हें सुखा दूंगी। उसकी बात सुनकर समुद्र बहुत हंसा। अब टिटहरी ने समुद्र को सुखा देने की ठान ली। वह समुद्र का पानी अपनी चोंच में भरकर लाती और रेत पर छोड़ आती। यह काम वह दिन रात करने लगी। जब थक जाती तो बैठकर रोती। बच्चों, आपने इन पंक्तियों में पढ़ा कि कैसे समुद्र चिड़िया को भगा देता है और अपनी ताकत का प्रदर्शन करता है और चिड़िया के ऊपर हंसता है कि तू चिड़िया, इतनी कमज़ोर चिड़िया मेरा क्या बिगाड़ लेगी। तो सम चिड़िया ने अपने मन में एक बात ठान ली कि मैं इस समुद्र को सुखा दूंगी। वह रोज़ चोंच में समुद्र का पानी भरती और रेत पर जाके डाल देती। जब वह थक जाती है तो बैठकर रोने लगती है। कई चिड़िया और बहुत से जानवर उसे देखकर दुखी होते, कहते, बेचारी अपने अंडों के दुख में पागल हो गई है, भला यह छोटी सी टिटहरी समुद्र को कैसे सुखा पाएगी। टिटहरी पर इसका कोई असर नहीं होता। वह अपने काम में महीनों बरसों लगी रही। सभी जानवर टिटहरी को देखकर यह बातें करते कि बेचारी अपने अंडों के दुख में पागल हो गई।
और यह एक छोटी सी टिटहरी भला समुद्र को कैसे सुखा पाएगी? पर टिटहरी पर इन सब बातों का कोई असर नहीं होता। वह अपने काम में महीनों और बरसों तक लगी रहती है। एक दिन शाम के समय एक महात्मा समुद्र तट पर आए। उन्होंने समुद्र का जल अपने हाथ में उठाया और सूरज को चढ़ाने लगे। तभी समुद्र गरजा, मैं समुद्र हूँ, सूरज को भी डुबा देता हूँ, इसलिए सूरज को नहीं, मुझे प्रणाम करो महात्मा। एक दिन शाम के वक्त इसी समुद्र के किनारे से एक महात्मा गुजर रहे थे। उस समय सूर्य अस्त का समय हुआ था। तो सूर्य को अस्त होते हुए देखकर महात्मा ने सोचा कि मैं सूरज को जल चढ़ाता हूँ। तो जैसे ही समुद्र का जल महात्मा ने अपने हाथ में लिया, समुद्र ज़ोर ज़ोर से गरजा। उन्होंने कहा, मैं समुद्र हूँ, मैं सूरज को भी डुबा देता हूँ, इसलिए सूरज को नहीं, तुम मुझे प्रणाम करो। समुद्र की इन बातों पर महात्मा बहुत क्रोधित हुए। तभी उनके हाथ से एक चिड़िया आ टकराई और उनके पैर पर गिर गई। महात्मा ने उस चिड़िया को उठाकर पूछा, चिड़िया, तुम्हें क्या हुआ? तू मुझे अपना दुख बता। यह चिड़िया टिटहरी थी। टिटहरी रोती हुई बोली, मेरे अंडे समुद्र बहा ले गया, मैं इसे सुखा दूँगी, मुझे छोड़ दो। यह कहते कहते उसने उड़ने की कोशिश करी, लेकिन फिर गिर पड़ी। महात्मा ने देखा वह मर चुकी थी। समुद्र की इन सब बातों पर महात्मा बहुत क्रोधित होते हैं। तभी उसी वक्त एक चिड़िया उनके हाथ से टकराकर आई और उनके पैरों में गिर जाती है। तब महात्मा उस चिड़िया को उठाकर पूछते हैं, चिड़िया, तुम्हें क्या हुआ है? तुम मुझे अपना दुख बताओ। यह चिड़िया कोई और नहीं थी, यह चिड़िया टिटहरी थी। टिटहरी रोती हुई बोली, मेरे अंडे और मेरा घोंसला समुद्र बहा कर ले गया, मुझे छोड़ दो, मैं इसे सुखा दूँगी। लेकिन चिड़िया यह कहते कहते उड़ने की कोशिश करती है, लेकिन फिर ज़मीन पर गिर जाती है और वह मर चुकी होती है।
यह महात्मा ऋषि अगस्त्य थे। उन्होंने कहा, हे माँ चिड़िया, तू धन्य है, मैं तुम्हारी इच्छा अभी पूरी करता हूँ। यह कहकर उन्होंने समुद्र का जल उठाया और मंत्र पढ़कर उसे पी लिया। पूरा समुद्र ही सूख गया। समुद्र को उसके घमंड का दंड मिल गया। यह महान ऋषि अगस्त्य थे। उन्होंने चिड़िया को नमस्कार किया और बोलते हैं, हे माँ चिड़िया, तू धन्य है, मैं तुम्हारी इच्छा अभी पूरी कर देता हूँ। यह कहकर उन्होंने समुद्र का जल अपने हाथ पर उठाया और मंत्र पढ़कर उसे पी लिया। इतने में पूरा समुद्र ही सूख जाता है और समुद्र को उसके घमंड का दंड मिलता है। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है, कभी भी हमें अपने ताकत का घमंड नहीं करना चाहिए। यदि छोटे से छोटा प्राणी भी ठान ले तो बड़े से बड़ा काम कर सकता है। एक माँ अपने बच्चों की रक्षा के लिए कुछ भी कर सकती है। ऐसी माँ का हमेशा आदर करना चाहिए। Thank you.